नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने तीन सौ तिरासी करोड़ का दिया तोहफा, 15 लाख तक का इलाज मुफ्त। झारखंड के Cm champai Soren ने बुधवार को धनबाद वासियों को कई सौगातें दी है। उन्होंने तीन सौ तिरासी करोड़ से अधिक का तोहफा दिया। करीब 313 करोड़ छियानवे लाख रुपए की 333 योजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास किया। तेईस हजार पाँच सौ चालीस लाभुकों के बीच करीब उनहत्तर करोड़ तिहत्तर लाख रुपए की परिसंपत्तियों का वितरण किया। मुख्यमंत्री ने ऐलान किया है कि अगले महीने एक नई स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की जाएगी, जिसमें 15 लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त होगा। विस्थापितों की समस्याओं के समाधान के लिए सरकार जल्द ही नीति बनाएगी। राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए व्यवस्था की हर कड़ी मजबूत की जा रही है। अगले तीन महीने में चालीस हजार युवाओं को सरकारी नौकरी भी दी जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने धनबाद के 313 करोड़ छियानवे लाख चौबीस हजार पाँच सौ रुपये की 333 योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। इसमें एक सौ पैंसठ करोड़ पचास लाख बाईस हजार आठ सौ रुपये की एक सौ सड़सठ योजनाओं का शिलान्यास एवं एक सौ अड़तालीस करोड़ छियालीस लाख एक हजार सात सौ रुपये की एक सौ छियासठ योजनाओं की आधारशिला भी रखी गई है। झारखंड में इस सप्ताह के अंत तक कैबिनेट का होगा विस्तार। झारखंड कैबिनेट का विस्तार इस सप्ताह के अंत तक हो सकता है। शुक्रवार या शनिवार को नए मंत्री शपथ ले सकते हैं। कैबिनेट विस्तार में अब तक कांग्रेस कोटे से डॉक्टर इरफान अंसारी और झामुमो कोटे से विधायक बैद्यनाथ राम का मंत्री बनना तय माना जा रहा है। वहीं अगर कांग्रेस मंत्रियों के संगठन व विभागों के कामकाज को देखती है तो एक से दो मंत्री को पार्टी बदल सकती है। दो मंत्री के बदलने पर महगामा विधायक दीपिका पांडे सिंह और मनिका विधायक रामचंद्र सिंह चेरो मंत्रिमंडल में शामिल हो सकेंगे। वहीं कांग्रेस विधायक दल के नेता गुलाम अहमद मीर और प्रदेश अध्यक्ष बुधवार देर शाम तक पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल से इस विषय पर बातचीत करते रहे। दो मंत्रियों को बदलने पर राजनीतिक और सामाजिक रूप से क्या असर पड़ेगा, इस पर मंथन किया गया। इस पर अंतिम निर्णय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी लेंगे। नीट पेपर लीक मामले में हजारीबाग में प्रिंसिपल समेत 10 से पूछताछ। नीट पेपर लीक मामले की छानबीन करने हजारीबाग पहुँची सीबीआई टीम ने बुधवार को ओएसिस स्कूल के प्रिंसिपल एहसानुल हक समेत 10 को हिरासत में लिया है। टीम सभी से चरही गेस्ट हाउस में पूछताछ कर रही है। जानकारी के अनुसार प्रिंसिपल समेत जिन लोगों को हिरासत में लिया गया है उनमें पाँच इन्विजिलेटर, दो ऑब्जर्वर एवं एक सेंटर सुपरिटेंडेंट और एक टोटो चालक शामिल है। सीबीआई ने कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है। सूत्रों के अनुसार सीबीआई ने प्रश्न पत्र हस्तगत किए जाने का समय और डिजिटल लॉक प्रश्न पत्र कैसे बांटे गए, मूल प्रश्न पत्र की पैकिंग और पैकिंग ट्रक में छेड़छाड़ समेत कई जानकारी जुटाई है। इससे पहले भी सीबीआई टीम बुधवार को सबसे पहले ओएसिस स्कूल पहुँची। यहाँ प्रिंसिपल और स्कूल प्रबंधन के लोगों और शिक्षकों से जानकारी हासिल की है।
भाजपा की डबल इंजन सरकार ने झारखंड का खनिज लूटा। झारखंड के मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि धनबाद अमीर जिला है, लेकिन यहाँ के आदिवासी, दलित और मजदूर गरीब हैं। राज्य बनने के बाद सबसे अधिक यहाँ डबल इंजन वाली भाजपा सरकार ने शासन किया है, लेकिन उन्होंने आदिवासी पिछड़ों के लिए कुछ नहीं किया। उनकी नज़र यहाँ के खनिजों पर रही है। वे किसी भी तरह से धनबाद और झारखंड के खनिजों पर वर्चस्व जमाए रखना चाहते हैं। मुख्यमंत्री बुधवार को Birsa Munda mega sport complex Dhanbad में आयोजित परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। यहाँ मुख्यमंत्री ने 313 करोड़ की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। श्रम विभाग दो दिन में तीन हजार से अधिक रोजगार देने की तैयारी में। श्रम विभाग अंतर्गत नियोजन एवं प्रशिक्षण निदेशालय जल्द ही राज्य के तीन हजार से अधिक युवाओं को निजी क्षेत्र में रोजगार देगा। इसके लिए विभाग द्वारा रांची और गढ़वा जिले के नियोजनालय में रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। मेले में बेरोजगार युवाओं का चयन IT sector से लेकर प्रशासनिक कार्यों के लिए अलग अलग कंपनियों में किया जाएगा। रोजगार मेले का आयोजन रांची में 29 जून और गढ़वा में 4 जुलाई को आयोजित होगा। बता दें कि लोकसभा चुनाव से पहले 6 मार्च को रांची में आयोजित एक कार्यक्रम में विभागीय मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा था कि विभाग निजी क्षेत्र में रोजगार देने की दिशा में काम कर रहा है। पहले चरण में विभाग बीस हजार बेरोजगारों को निजी क्षेत्र में नौकरी दिलाई जाएगी। वहीं नियोजन एवं प्रशिक्षण निदेशालय की वेबसाइट झारखंड रोजगार पोर्टल पर बेरोजगारों की एक लंबी लिस्ट है। पोर्टल पर राज्य के तैंतालीस नियोजनालय में आठ लाख से अधिक बेरोजगार रजिस्टर्ड हैं। जेएसएससी का एग्जाम कैलेंडर जारी। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी ने बुधवार को परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। आयोग ने जिन परीक्षाओं का कैलेंडर जारी किया है उसमें कुछ परीक्षाएं ले ली गई हैं, वहीं कुछ चल रही हैं और कुछ होने वाली हैं। आयोग ने आगामी होने वाली परीक्षाओं की संभावित तिथि के साथ साथ सभी के परिणाम जारी करने की भी संभावित तिथि भी जारी की है। महिला पर्यवेक्षिका प्रतियोगिता परीक्षा जुलाई के अंतिम सप्ताह में होगी, इसके परिणाम सितंबर के तीसरे सप्ताह में आएंगे। वहीं झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा अगस्त के तीसरे सप्ताह में होगी, इसका रिजल्ट भी अक्टूबर के तीसरे सप्ताह में आएगा। झारखंड पैरामेडिकल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा सितंबर के पहले सप्ताह में होगी, जबकि रिजल्ट अक्टूबर के अंतिम सप्ताह में आएगा। वहीं झारखंड स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा तकनीकी विशिष्ट सितंबर के अंतिम सप्ताह में होगी और परिणाम नवंबर के तीसरे सप्ताह में आएगा। गिरिडीह में 15 लाख के लॉटरी टिकट के साथ पांच गिरफ्तार। अवैध लॉटरी के कारोबार को लेकर गिरिडीह पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। नगर थाना क्षेत्र के पंजाबी मोहल्ला स्थित एक घर से भारी मात्रा में अवैध लॉटरी के साथ पांच धंधेबाजों को दबोच लिया है। छापेमारी में लगभग 15 लाख मूल्य की अवैध लॉटरी का टिकट बरामद किया गया। एसपी दीपक कुमार शर्मा ने बुधवार को यह जानकारी दी है। एसपी ने बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि पंजाबी मोहल्ला में अवैध रूप से लॉटरी टिकट की खरीद बिक्री हो रही है। इसी सूचना पर नगर थाना प्रभारी शैलेश प्रसाद एवं मुफस्सिल थाना प्रभारी श्याम किशोर महतो की अगुवाई में एक टीम का गठन कर छापेमारी करने का निर्देश दिया गया।
झारखंड में नौकरियों के खुल चुके हैं द्वार चंपाई सोरेन। मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि झारखंड में अगले तीन महीने में चालीस हज़ार युवाओं के हाथों में सरकारी नौकरी होगी। इसके लिए संबंधित आयोग को नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया गया है। निजी क्षेत्र की कंपनियों में स्थानीय युवाओं को नौकरी दिलाने के लिए अभियान चलाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि जो युवा स्वरोजगार के इच्छुक हैं, उन्हें मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के तहत आर्थिक मदद दी जा रही है। वे इस योजना का लाभ ले सकते हैं। वहीं सीएम ने कहा है कि झारखंड एक ऐसा राज्य है जहां विस्थापन आज भी बड़ी चुनौती बनी हुई है। यहां विभिन्न परियोजनाओं और खनन कार्यों के नाम पर आदिवासियों, मूलवासियों की जमीन का बड़े पैमाने पर अधिग्रहण तो कर लिया गया, लेकिन रैयतों को उनका उचित लाभ नहीं मिल सका। आज भी विस्थापित कई समस्याओं से जूझ रहे हैं। गढ़वा में जमीन विवाद में तेरह व्यक्ति गंभीर रूप से घायल। गढ़वा जिले के मेराल थाना क्षेत्र के परसडीह गांव में भूमि विवाद को लेकर दो पक्षों के बीच हिंसक झड़प हो गई है। मारपीट की घटना में महिला समेत दोनों पक्ष से कुल तेरह लोग गंभीर रूप से घायल हैं। जानकारी के अनुसार एक पक्ष के लोग अपने हिस्से के जमीन पर मकान बना रहे थे। इसी क्रम में दूसरे पक्ष के लोग वहां आकर सीधे मारपीट करने लगे, जिसमें दोनों पक्ष के तेरह लोग घायल हो गए हैं। लोगों ने सभी घायलों को सदर अस्पताल पहुंचाया है, जहां सभी का इलाज जारी है। घटना के बाद दोनों ओर से मेराल थाना में शिकायत दर्ज कराई गई है। उसके बाद पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। झारखंड में लालू की आरजेडी का प्लान सेट। झारखंड की 22 विधानसभा सीटों पर राजद चुनाव लड़ेगा। इसमें पलामू प्रमंडल व चतरा जिला की सभी सीटें शामिल होगी। राजद राज्य के गोड्डा, कोडरमा आदि से भी प्रत्याशी देगा। प्रत्याशियों के नाम तय कर लिए गए हैं। यह बातें राजद के प्रदेश अध्यक्ष सह हुसैनाबाद के पूर्व विधायक संजय कुमार सिंह यादव ने कही है। वे मंगलवार को स्थानीय चंद्रा रेसिडेंसी होटल में आयोजित राजद की समीक्षा बैठक के दौरान संवाददाताओं से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि पूरी रिपोर्ट राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को भेजी जाएगी। अंतिम फैसला पार्टी नेतृत्व करेगा। झारखंड में मानसून कमजोर, 30 तक गर्मी। झारखंड में एक बार फिर मानसून कमजोर पड़ गया है। इसके कारण कोल्हान समेत अन्य जिलों के लोगों को अभी 30 जून तक तपिश व उमस का सामना करना पड़ेगा। कमजोर पड़ने के चलते मानसून चाईबासा, पाकुड़ और साहेबगंज के रास्ते बिहार की ओर बढ़ रहा है। वहीं बुधवार को जमशेदपुर और आसपास के इलाके में अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी के कारण दिन भर उमस भरी गर्मी से लोग परेशान रहे। मौसम विभाग रांची केंद्र के पूर्वानुमान पदाधिकारी डॉक्टर अभिषेक आनंद ने बताया है कि दक्षिण पश्चिम मानसून झारखंड की उत्तरी सीमा चाईबासा, पाकुड़, साहेबगंज से होते हुए बिहार की ओर जा रहा है। इसके कारण झारखंड के जिन क्षेत्रों में मानसून नहीं पहुंचा है, वहां 30 जून तक पहुंचने की संभावना है। तीन से चार दिनों में दक्षिण पश्चिमी मानसून के और आगे बढ़ने की संभावना है। वहीं दूसरी ओर एक पूर्वी पश्चिमी टर्फ उत्तर पश्चिमी राजस्थान से मणिपुर की ओर बढ़ रहा है। यह टर्फ दक्षिणी उत्तर प्रदेश और झारखंड को पार कर रहा है। धन्यवाद।